बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे Statistic-1, उसका लेक्चर हमारे पास 18 है। हमारे चैनल का नाम Asifmehmood AP Mathematics है। यहाँ पर FSc, BS, BSc, MSc Mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। आज हम डिस्कस करेंगे हमारे पास जो probability का टॉपिक है, प्रीवियस लेक्चर में भी हमने डिस्कस किया था। आज हम चंद इसके इम्पॉर्टेंट लॉ डिस्कस करेंगे। ये जो probability है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है स्टैट का। Law of probability, if phi is a impossible event then probability of phi is equal to zero. देखिए फाई आपके पास क्या है, इम्पॉसिबल इवेंट। इम्पॉसिबल इवेंट जिसको हम फाई को हम क्या बोलते हैं, एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट ऐसा सेट होता है जिसमें कोई भी एलिमेंट बिलोंग नहीं करता। इसका मतलब है कि अगर आप नंबर ऑफ एलिमेंट फाई लेंगे तो वो क्या होगा, ज़ीरो, क्योंकि फाई हमारे पास क्या है, एम्प्टी सेट है जिसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होता। तो हम क्या लिखेंगे, एन हमारे पास यहाँ क्या है, किसको डिनोट करता है, number of, number of element को। तो इसका मतलब जो सेट फाई है उसमें एलिमेंट क्या होता है, यानी इसमें जो नंबर ऑफ एलिमेंट वो कहते हैं ज़ीरो। अब आप देखें यहाँ पे आपने पढ़ा हुआ है कि एस हमारे पास क्या है, सैंपल स्पेस। मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी बताया था कि एस क्या है, सैंपल स्पेस, या जिसको हम बोलते थे पॉसिबल, पॉसिबल आउटकम्स। तो इसका मतलब मैंने ये भी बताया था कि probability ऑफ एस क्या होती है हमारे पास, वन। तो अगर मैं आपको यहाँ इस थ्योरम के बारे में डिस्कस करें, आप जानते हैं कि एस सैंपल स्पेस है यूनियन फाई। अगर आप एस का यूनियन लें फाई के साथ तो आंसर क्या आएगा, एस। आपने पढ़ा हुआ है तो ए यूनियन फाई या फाई यूनियन ए, आंसर हमेशा क्या आएगा, ए। तो नोट करें अब जो इसमें इंपॉर्टेंट बात है, S and phi are disjoint sets, ये दोनों सेट्स क्या होंगे, डिजॉइंट सेट्स होंगे। इसका मतलब कि एस इंटरसेक्शन फाई हमारे पास आंसर क्या आएगा, फाई। इसका मतलब है इन दोनों में कोई कॉमन पॉइंट नहीं है। तो अब जब हम इसकी, आपने पढ़ा था एडिशन का theorem, probability of previous lecture में probability of A union B, probability of A plus probability of B, तो आपने लिखा था कि A intersection B is equal to phi, यानी इसका मतलब है कि ए और बी दोनों क्या हैं, डिजॉइंट सेट्स हैं। A and B are disjoint sets. इसका मतलब इनमें कोई कॉमन पॉइंट नहीं है। तो फिर हम फार्मूला ये यूज़ करते हैं। इसका मतलब एस और फाई क्या है? डिसजॉइंट सेट। तो अप्लाई करें, probability of S union phi बराबर होगा probability of S plus probability of phi. तो आपने क्या पढ़ा था कि एस यूनियन फाई किसके बराबर होगा? एस के। तो यहाँ लिखें इसकी जगह पे एस यूनियन फाई क्या आ गया? S probability of S plus probability of phi. इसको इधर माइनस कर दें, यानी ये कैंसिल हो गया, तो हमारे पास probability ऑफ फाई क्या आ गया? ज़ीरो। ये एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपने पढ़ा था कि probability ऑफ एस क्या होती? वन। इसका मतलब probability ऑफ फाई अब क्या हो जाएगी आपके पास? ज़ीरो। नेक्स्ट हमारे पास है law of complement. देखें आपने पढ़ा था कि ए का कॉम्प्लीमेंट ऊपर बार डाल लें या ए कॉम्प्लीमेंट सी लिख लें, तो इसका मतलब होता है कि universal set U minus A. हमारे पास probability में यूनिवर्सल सेट जो होता है वो क्या होती है? सैंपल स्पेस, जिसको आप पॉसिबल आउटकम भी कहते हैं। इसका मतलब जब आप लेंगे ए का कॉम्प्लीमेंट तो इसका मतलब एस माइनस ए। एक और बात नोट कर लें, जो हमारे पास ए बार है ये किसको शो करता है? जो बार किसको शो करता है? कंप्लीमेंट को। हमने प्रूफ करना है कि probability ऑफ ए कंप्लीमेंट बराबर है one minus probability of A. If A bar is the complement of event A relative to the sample space S, then probability of A complement is equal to 1 minus probability of A. तो देखें आपने डिस्कस किया हुआ फंडामेंटल रिजल्ट है कि आपके पास आपने लिखा था कि ए यूनियन ए बार आपके पास क्या था? यूनिवर्सल सेट यू। अगर आप लें ए इंटरसेक्शन ए कंप्लीमेंट तो आंसर क्या आता है? फाई। देखें फाई क्यों आता है? क्योंकि A and A complement are disjoint sets. इसका मतलब इन दोनों में कोई कॉमन पॉइंट नहीं होता। ए इंटरसेक्शन ए कंप्लीमेंट हमेशा क्या आएगा? फाई। अगर आप ए यूनियन ए कंप्लीमेंट लें तो आंसर क्या आएगा? यूनिवर्सल सेट यू। ये फंडामेंटल रिजल्ट्स हैं। तो इसका मतलब A union A sorry A union A complement हमारे पास यहाँ क्या है? यूनिवर्सल सेट का क्या काम कर रहा है यहाँ पे? सैंपल स्पेस। तो इसका मतलब अगर आप दोनों तरफ probability अप्लाई करेंगे, A union A complement is equal to probability of S. तो अब आप देखें ए यूनियन ए कंप्लीमेंट आपने खुद कहा है ये बराबर किसको होता है? एस के। और ए और ए कंप्लीमेंट क्या है? डिसजॉइंट सेट्स। अगर इन दोनों का इंटरसेक्शन लें तो क्या आएगा हमारे पास? फाई। तो हम कौन सा थ्योरम अप्लाई करेंगे? Probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B. ये थ्योरम उस वक्त अप्लाई करते हैं जब ए और बी क्या हों, डिसजॉइंट सेट्स हों। तो अप्लाई करें probability of A plus probability of A complement, probability of S क्या होता है वन। अभी मैंने बताया कि probability of S one, probability of phi is equal to zero. तो आप क्या करें, इसको तो माइनस कर दें, probability of A complement is equal to, इसको तो माइनस करें one minus probability of A. तो देखें इस तरह आप इसका प्रूफ करेंगे। हमारे पास एग्जाम्पल है six point one zero, a coin is tossed four time in succession, what is the probability that at least one head occurs. क्या है कि आपने probability फाइंड करनी है कम से कम एक हेड आए, ज़्यादा से ज़्यादा कितने हेड आ सकते हैं, चार, क्योंकि टोटल आपके पास जो कॉइन है वो फोर है। देखें फोर की सैंपल स्पेस आप कैसे ड्रा करते हैं। सैंपल स्पेस दो की आप इधर लिख लें, देखें दो काइन की जो टू काइन, टू काइंस की जो सैंपल स्पेस होती है, आपको पता है मैंने प्रीवियस Lecture में बताया था, head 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 tail tail head tail tail, इस तरह लिखें head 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 tail tail head tail tail, दो की लिख लें head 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 tail tail head tail tail, दो हेड की सैंपल स्पेस ये है और दो की सैंपल स्पेस ये है। आपको टोटल कितने फोर मिलाएं इसको, हेड हेड हेड, आगे मिलाएं हेड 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 टेल, इसको इसके साथ मिलाएं हेड हेड टेल हेड, इस तरह मिलाएंगे तो ये टोटल जो बनेंगे ये सिक्सटीन बनेंगे नंबर ऑफ सैंपल स्पेस, क्योंकि काइन की जो काइन की पॉसिबिलिटी वो दो होती है, हेड और टेल। कितने काइन है फोर, उतनी पावर ले लेते हैं, तो कितना आ गया सिक्सटीन। अब आप देखें जो लास्ट बनेगा यहाँ पे इसको और इसको मिलाएंगे टेल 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 टेल। आप देखें जब आप इसकी सैंपल स्पेस लिखेंगे सब में हेड होगा कम से कम एक, सिर्फ एक ऐसा इवेंट होगा जो लास्ट इवेंट है जिसमें कोई भी हेड नहीं होगा। इसका मतलब कि मेरे पास ए कंप्लीमेंट क्या आ गया, टेल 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 टेल। ये ए कंप्लीमेंट क्या है, ए की negation, A complement S minus A. देखें बाकी जितने भी जो सैंपल स्पेस में टोटल एलिमेंट होंगे, जैसे head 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 tail head head tail head, इस तरह ये टोटल सिक्सटीन होंगे। आप देखेंगे सब में हेड आएगा, जो आखिरी इवेंट होगा सिक्सटीन नंबर पे उसमें कोई भी हेड नहीं होगा। तो इसका मतलब जब ए कंप्लीमेंट का मतलब है कि एस माइनस ए, जब एस माइनस ए में से सब माइनस करेंगे तो वो कौन सा एलिमेंट होगा, ए। तो इसका मतलब जब आप probability फाइंड करेंगे ए की, उसका फार्मूला क्या है, one minus probability of A complement.
अब आप देखें, आपने निकालनी है probability ऑफ ए कंप्लीमेंट, क्या मतलब होगा उसका? Number of element A complement over number of S. देखें जिसकी probability फाइंड करेंगे उस ऊपर उसके नंबर आएंगे, नीचे हमेशा सैंपल स्पेस के। Probability ऑफ ए कंप्लीमेंट, देखो ए में कितने एलिमेंट है, एक एलिमेंट वन, टोटल एलिमेंट कितने हैं सिक्सटीन, वन ओवर सिक्सटीन, तो पुट कर दें वन ओवर सिक्सटीन, लें इसका LCM sixteen minus one fifteen over sixteen, इसका मतलब जो हमारे पास probability ऑफ ए आएगी वो फिफ्टीन ओवर सिक्सटीन। या आप इसकी probability मैंने बताया आप डायरेक्ट भी फाइंड कर सकते हैं। जैसे probability ऑफ ए है, इसका मतलब है कि number of element A over number of element S. देखें ए में कितने एलिमेंट आएंगे, इसके अलावा जो सारे एलिमेंट होंगे वो किसके होंगे, ए के, क्योंकि टोटल एलिमेंट कितने हैं सिक्सटीन, कंप्लीमेंट में कितना एलिमेंट है एक, सिक्सटीन में से वन निकालें तो कितना रहेगा फिफ्टीन, ए में कितना फिफ्टीन ओवर सिक्सटीन, जैसे हम मर्जी कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है addition law, if A and B are two events define in a sample space then probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B। यहाँ देखें जो A एंड B है ये हमारे पास क्या है, lower over sorry overlapping sets. Overlapping set का मतलब जो डिसजॉइंट नहीं होंगे, यानी A intersection B not equal to phi. अब हमारे पास A intersection B कभी फाई नहीं होगा। जब ये A और B आपस में क्या करेंगे, ओवरलैप करेंगे, यानी इन दोनों में कोई ना कोई कॉमन पॉइंट होगा, तो फिर हमारे पास जो addition theorem होगा A union B probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B apply करेंगे। तो देखें हमारे पास ये very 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 important theorem है। सर मैं थोड़ा क्लियर कर दूं आपको, ये हमारे पास universal set sample space S है, ये सेट ए है और ये सेट बी है, दोनों आपस में क्या करें ओवरलैपिंग, सेट ए और सेट बी। ये जो एलिमेंट हैं ये दोनों के क्या है common element, A intersection B. जो ये वाला पोर्शन बचा, ये वाला जिसमें मैंने बी लिखा हुआ है, इसका मतलब इसमें बी के एलिमेंट होंगे लेकिन ए के एलिमेंट नहीं होंगे। इसको क्या लिखेंगे, बी इंटरसेक्शन ए कंप्लीमेंट। और इसमें ए के एलिमेंट होंगे इतने हिस्से में, ए के एलिमेंट होंगे बी के नहीं होंगे, इसको लिखेंगे ए इंटरसेक्शन बी कंप्लीमेंट। अगर आप बात को गौर करें, A intersection B complement, A intersection B और बी इंटरसेक्शन ए कंप्लीमेंट, ये जो सारे सेट्स हमारे पास हैं, सेट्स हैं, ये क्या होंगे डिजॉइंट सेट्स। इसका मतलब A intersection B complement, A intersection A intersection B is equal to phi. इसी तरह A intersection B intersection B intersection A complement, क्योंकि ये भी आपस में क्या है, डिजॉइंट्स, इनमें भी कोई कॉमन पॉइंट नहीं होगा। आपने पढ़ा था कि अगर ए और बी दोनों डिजॉइंट सेट्स हैं तो एडिशन का थ्योरम इस्तेमाल होता है A union B probability of A plus probability of B. अगर दोनों सेट डिजॉइंट्स हैं, ये वाला तरीका, ये हमारे पास यूनिवर्सल सेट है, ये सेट ए है और ये सेट बी है, तो देखें दोनों में कोई कॉमन पॉइंट नहीं है। अगर दोनों में कोई कॉमन पॉइंट नहीं होगा तो फार्मूला ये होगा, अगर दोनों में कोई कॉमन पॉइंट है तो फिर हम फार्मूला ये वाला यूज़ करेंगे। अच्छा, एक और बात नोट कर लें, ये जो एडिशन वाले थ्योरम है ये दोनों, ये हम उस वक्त यूज़ करते हैं जब दो इवेंट्स के दरमियान लफ्ज़ क्या हो, आर का, क्योंकि आर किसके लिए यूज़ करते हैं हम, यूनियन के लिए। <clears throat> तो देखें काबिल गौर बात, हमारे पास ए यूनियन बी बराबर होगा, आप देखें ए यूनियन बी मैं लेने लगा हूँ, ये हमारे पास है, अगर आप ज़रा देखें पेज की तरफ, ये जो इतने एलिमेंट यहाँ तक, ये वाले, ये जो एलिमेंट हैं ये हैं बी इंटरसेक्शन ए के, और ये जो एलिमेंट हैं ये किसके हैं, ए यूनियन बी के। अगर इन दोनों को मिलाया जाए, इन दोनों को ये देखें, इन दोनों को अगर मिला दूं, ये वाले एलिमेंट और ये वाले एलिमेंट, तो किसके बराबर होगा, बी के। तो मैंने इसको ऐसे लिखा, हमारे पास ए यूनियन बी, देखें क्या है, ए यूनियन बी होगा, इन इन दोनों का यूनियन, ए का भी और बी का भी, देखें कैसे बराबर होगा, ए ए ये सारे वाला और यूनियन आएगा हमारे पास, देखें ये सारे वाला आ गया ए, इसका काम ए कर गया, और यूनियन बी। अब आप देखें कौन से एलिमेंट बचे हमारे पास, ये तो क्या आ गया, बी इंटरसेक्शन ए कंप्लीमेंट। अगर इसको इतने को और इसको मिलाएंगे तो टोटल किसके बराबर होगा, ए यूनियन बी। तो लगाएं probability, probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B intersection A complement, क्योंकि ये दोनों आपस में क्या हैं, डिसजॉइंट सेट्स हैं। इसी तरह आप क्या करें, इसको मैंने बोल दिया इक्वेशन नंबर वन, फिर हम लेंगे बी के इक्वल, तो देखें बी हमारे पास क्या आ जाएगा, अब देखें ये A union A intersection B, A intersection B union, अब आप देखें इतना लिया हमने और मैंने इसको किसके बराबर लेना, बी के साथ क्या आ जाएगा ये वाला portion, union A A intersection A complement intersection B. बेटा हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, बी इंटरसेक्शन ए कंप्लीमेंट, या ए को पहले लिख लें, ए कंप्लीमेंट इंटरसेक्शन बी, जैसे आप मर्जी लिख सकते हैं। और ये दोनों आपस में क्या है, डिसजॉइंट्स, तो अप्लाई करें probability, probability of B, हाँ जी, probability of A intersection B union की वजह से दरमियान में plus probability of A complement intersection B, इसको बोले इक्वेशन नंबर टू। क्या करें, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो लिखें क्या हमारे पास ये है, probability of, probability of A union B minus probability of B. Next देखें, ये हमारे पास ये इक्वेशन वन है और ये इक्वेशन टू, ये देखिए दोनों सेम है, नेगेटिव पॉजिटिव कैंसिल, तो probability of, probability of A minus probability of A intersection B, ये नेगेटिव इधर आकर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। तो हमारे पास रिजल्ट आ गया A union probability of A union B, इसको इधर प्लस कर दें, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. ये मैंने बताया था, ये corollary है, मैंने बताया था अगर ए और बी दोनों डिसजॉइंट्स होंगे या म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होंगे तो probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B. क्यों? आपने पढ़ा था कि A intersection B is equal to phi, तो probability of A intersection B is equal to probability of phi. अभी आपने पढ़ा था कि probability ऑफ फाई क्या होता है, जीरो, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, zero. Probability of A intersection B is equal to zero, इसलिए मैंने क्या पुट कर दिया, जीरो। तो देखें जब आप इसकी वैल्यू जीरो पुट कर देंगे तो ये थ्योरम प्रूफ हो जाएगा। यहाँ पुट करें जीरो तो probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B. Next हमारे पास इसकी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, if one card is selected at random from 52 cards, what is the probability that card is clubs, face, face card और बोथ। देखें हमारे पास मैंने बताया था जो क्लब्स, क्लब्स जो आपके पास है, क्लब्स के कार्ड्स आपके पास कितने थे, थर्टीन। फेसेस जिसको आप यका बोलते हैं उसके कार्ड कितने थे आपके पास, फोर। तो जो सॉरी फेसेस, फेसेस जिस पे आप तस्वीरें बनी होती हैं वो क्या था, king plus queen plus jacks, जिस पे पिक्स बनी होती हैं, फोर प्लस फोर प्लस फोर कितने हो गया, ट्वेल्व। अब आप देखें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, एक, एक पत्ता क्लब्स का किंग में होता है, एक, एक क्वीन में होता है और एक जैक्स में। तो ये जो क्लब्स के पत्ते हैं इसमें और इसमें जो कॉमन पत्ते हैं वो कितने हैं, तीन, क्योंकि एक जो किंग होता है वो क्लब्स का होता है, एक क्वीन क्लब्स की होती है और एक जैक क्लब्स का होता है। तो दोनों में जो कॉमन हमारे पास कार्ड्स हैं वो कितने होंगे, थ्री। इसका मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट ए जिसको मैंने क्लब्स बोला है, यानी नंबर ऑफ क्लब्स कार्ड्स, वो कितने होते हैं, थर्टीन। आगे नंबर ऑफ बी जिसको हमने कहा है पिक्चर्स कार्ड या फेसेस कार्ड, वो कितने होते हैं, ट्वेल्व। और इन दोनों में जो कॉमन है वो कितना होता है, थ्री। तो निकालें probability of A Number of element A over number of S. इसी तरह आप निकालेंगे probability ऑफ बी। देखें जिसकी probability ऊपर ऊपर उसके नंबर नीचे टोटल सैंपल स्पेस। आप बी की probability ऊपर नंबर ऑफ एलिमेंट बी नीचे नंबर टोटल एलिमेंट। जब हम निकालेंगे ए इंटरसेक्शन बी की probability ऊपर number of element A intersection B over total elements, क्योंकि टोटल जो कार्ड्स होते हैं टोटल कार्ड्स वो आप सभी को पता है कि 52, जिसको मैं ऐसे लेता हूँ नंबर ऑफ टोटल कार्ड्स 52। देखें निकालें probability, ए के कितने एलिमेंट है 13, 13 ओवर 52 टोटल। इसी तरह बी के एलिमेंट कितने हैं 12, 12 ओवर टोटल 52। दोनों में कॉमन कार्ड कितने हैं 3, 3 ओवर 52। अब देखें दोनों में कॉमन एलिमेंट आ रहे हैं तो कौन सा फार्मूला यूज होगा, ये वाला। अगर कॉमन पॉइंट नहीं आएगा, अगर दोनों में ए और बी में कोई कॉमन पॉइंट नहीं होगा तो probability of A union B बराबर होगा probability of A plus probability of B. मैंने पुट कर दी, ए की वैल्यू 13 ओवर 52, बी की वैल्यू 12 32 और 3 ओवर 30, इनका एलसीएम ले लें, एलसीएम आएगा 52, तो क्या आ गया 13 प्लस 12 माइनस 3, 13 प्लस 12 25 माइनस 3 22 ओवर 52। ये हमारे पास very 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 important topic है probability का, इसको अच्छे तरीके से आप तैयार करें। अगर कोई इशू हो तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं।